अगर हम hyperhidrosis, specially palmar hyperhidrosis के लिए surgery कराते हैं, यानी thoracic sympathectomy कराते हैं, तो हमारी रिकवरी कितनी जल्दी होती है? क्योंकि मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि thoracic sympathectomy हम एक की होल surgery के माध्यम से कर सकते हैं, यानी एक छोटे से चेस्ट के कट से ये पूरी surgery संभव है। तो इस surgery के बाद पेन भी बहुत कम होता है और नॉर्मली पेशेंट्स को हम सेम डे ऑफ surgery पे डिस्चार्ज कर सकते हैं। एट the maximum patients को हम नेक्स्ट डे ऑफ surgery भी भेज सकते हैं। surgery होने के बाद, घर जाने के बाद पेशेंट्स अपने नॉर्मल एक्टिविटीज़ में एज अर्ली एज पॉसिबल आ सकते हैं। वो अपने आप से वॉक कर सकते हैं, नॉर्मल खाना खा सकते हैं, एक्सरसाइज कर सकते हैं। बट इम्पॉर्टेंट ये है कि as directed by the surgeon वो अपने फॉलोअप के लिए टाइमली आए, ताकि हम उनके वूंड्स को चेक कर सकें और हम ये देख सकें कि thoracic sympathectomy से उनको कितना रिलीफ मिला है। और ऑल्सो एक इम्पॉर्टेंट साइड इफ़ेक्ट या कॉम्प्लिकेशन जो होता है thoracic sympathectomy का, कॉम्पेंसेटरी hyperhidrosis, उसको भी असेस कर सके कि क्या उस पेशेंट को कॉम्पेंसेटरी hyperhidrosis डेवलप हो रहा है या नहीं।